तो 15 अगस्त को 1947 को बना तो उस टाइम पे कोई constitution नहीं था ठीक है तो British India जो है British India ने जो last constitution पास किया था वो किया था Indian Act 1935 का जो 1935 का जो 1935 का जो एक्ट था जो पास किया गया और जो 1937 के अंदर जो है वो लागू किया गया था इंडिया के अंदर जिसके तहट जो है वो elections करवाएगे थे 1937 के elections तो जिसके तहट Congress Ministries बनी थी तो वो ही constitution जो है 1947 के अंदर कुछ तबदिलियों के साथ जो है पाकिस्तान और इंडिया दोनों ने जो है इसको एडॉप्ट किया उस वक्त तक कि जिस वक्त तक हमारे पास नया constitution constitution नहीं होता उसके बाद फिर हमने देखा कि एक सिलसला शुरू हो गया पाकिस्तान के अंदर जो है और वो सिलसला क्या शुरू हुआ कि उसमें एक डिबेट स्टार्ट हो गई कि डिबेट क्या थी कि भाई यब पाकिस्तान का constitution होना कैसा चाहिए कि भाई वो इस्लामिक होन चाहिए सेकुलर जिसको हम कहते हैं तो ये बड़ा इशु था क्योंके जो हकुमत में पैठे वे लोग थे वो थे लिबरल ठीक है और आजाद ख्याल लोग थे और जो चाहते थे जिन्हों ने पाकिस्तान मुव्मेंट को सपोर्ट किया था और जो इस्लामिक लोग थे एक् पाकस्तान के नाम के उपर बना तो इसका मतलब ये है कि इस्लामिक कॉंस्टूशन बने इवन यहां तक के एक डिवेट है कि कुछ लोग ये मानते हैं कि काईद आजम ने ये बात कही कि हम एक लिबरल कॉंस्टूशन बनाएंगे एक सेकुलर आइन बनाएंगे जिसमें हर एक को यानि जो माइनॉरिटीज हैं जो अकलियते हैं उनको भी बराबर के हुकुक हासल होंगे लेकिन वहीं पे एक स्कूल आफ थौट ये मानता है कि काईद आजम ने ये कहा कि हमने ये मुल्क इसलिए हासल किया क्योंकि हम इसे इसलाम की तिजर्बागा बनाएंगे तो फिर जब उनसे पूछा गया कि हमारा Constitution कैसा होगा तो उन्हें उनका हमारा Constitution तो 1400 साल पहले ही वो बता निया गया यन्हें कि उन्होंने वाद की कुरान की कि हमारा Constitution एच्वरान और हदीश के ओपर मबनी होगा लेकिन बहुत से लोग इसंगरी नहीं करते तो इसलिए हम इस जाएंगे लेकिन ये दोनो स्कूल अफ थाट्स अभी भी आपको अब दिखाई देंगे डिबेट करते वे कॉंस्टिटूशन के ओपर तो तब भी ये इशू था सेकुलर या लिबरल वर्सिस इस्लामिक तो फिर काफी जादा इशूस बने क्योंकि इसम्बलीज में जिनकी पावर थी वो सेकुलर कॉंस्टिटूशन चाहते थे लेकिन जिनकी स्ट्रीट पावर थी वो चाहते थे कि भई इस्लामिक कॉंस्टूशन मैंने खास करके मौलाना मौदूदी वो मैं उसमें जिकर भी कर चुका हूँ दूसरी वीडियो के अंदर तो ऐसे में फिर जो है वो लेकात अली खान ने जो है यह नहीं क्योंकि यह राइट विंग और लेफ विंग का एक इशू था ना तो ऐसे में फिर राइट विंग जो है उसको कामयाभी मिली और लेकात अली खान ने जो है वो इस्लामिक कॉंस्टिटूशन को प्रेफर किया तो उन्होंने अबजेक्टिव रेजूशन जो है वो 12 मार्च और 1949 को जो है वो पास करवाई और जिसके तहत कुछ फर्डमेंटल जो हो तैकर लिये गए कि हमारा जो निया कॉंस्टिटूशन है जो निया आइन है वो एक्चुली में कैसा होगा उसके जो फर्डमेंटल प्रिंसिपल्स हैं जो बुन्यादी उसके जो पॉइंट्स है वो कौन से होंगे تو وہ بنیادی points کون سے ہوں گے وہ اسلام کے اوپر اس کی ساری base ہوگی اب کیوں کہ اس کا سب سے important چیز تھی وہ تھی سورینتی کہ حاکمیت تو حاکمیت کہا کس کی ہوگی اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ہوگی اللہ تعالیٰ حاکم ہے اور جو ہم نیچے حکومت کر رہے ہیں ہم خلیفہ ہیں نائب کے طور پر کام کر رہے ہیں اب جب حاکمیت اللہ کی ہے تو obviously پھر rules جو ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہی چلیں گے तो यहीं से तैह हो गया कि सुवरेनिटी जो है सबसे important है और already हम यह जानते हैं देखिए अब western sovereignty के अंदर क्या है कि western sovereignty में जो actual power होती है वो होती है लोगों के पास अवाम के पास होती है क्योंकि vote के थूँ लोग elect होके आते हैं मतलब power किसके पास है लोगों के पास है तो लोग जो है democratic system के अंदर जो है वो powerful होती है तो वहाँ पी sovereignty लोगों से तालूक रखती है जब कि हमारे जो sovereignty है वो किस से तालूक रखती है वो इस्लाम से रखती है तालूक इसलिए लामा इकबाल ने कहा था जो western type of democracy है वो हिंदुस्तान के अंदर जो है वो काबले कुबूल नहीं तो उसके उपर फिर पूरा जो एक सिल्सला पर चला था तो यही वजा है सबसे बड़ी तो हाकमियत ही बता देती है कि हमारा सारा सिल्सला कैसा होगा तो objective resolution पास होई जिसने हमें बताया कि हमारे fundamentals जो है वो constitution के क्या होंगे गो किसके बावजूद 9 साल तक जो है इस objective resolution के ओपर ही काम चलता रहा यानि केसी के तहदी मुल्क चलता रहा बस क्यूंके constitution पहला जो बना वो 1956 के अंदर बना तो first constitution जो है 1956 के अंदर जा के बना लेकिन वो भी मफाद परस जो टोला था हमारे जो हुक्वनान बैटे वे थे तो उन्होंने जो है फिर उसको भी accept नहीं किया सिकंदर मिर्जा इसके तहद पहले सदर बने लेकिन उसके बाद सिकंदर मिर्जा ने साथ अक्तूबर को मार्शला लगा दिया तो उसको फिर 27. अक्तूबर को जो है वो अयूब खान ने टेक ओवल कर लिया और इस तरह से एक मार्शला का दोर का आगाज हुआ या पहला मार्शला पाकिस्तान में लगा तो मार्शला लगा तो अबिसली जो constitution है वो यहां पे बैन हो गया तो उसके बाद 1962 का Constitution बनाया गया जो अयूब खान ने कोशिश की कि उनको favor कर सके तीक है और उसके बाद यह Constitution चला लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि 25 मार्श 1969 को 2nd मार्श अला लगा याया खान की तरफ से और नतीजे के तोर पे वो जो 2nd Constitution था वो भी खतम हो गया तीक है यानि पहला Constitution था यह Parliamentary था तीक है और दूसरा जो Constitution था यह सदारती था क्योंकर यूब खान सदर थे तो सदारती निजाम उन्होंने इंट्रिज्ट करवाया था उसके बाद जो 3rd Constitution जो अभी हमारा Constitution है वो 1973 को जो है वो बना थीक है 1973 का Constitution और यह 14 अगस्त जो है 1973 को यह लागू हुआ तो यह Constitution भी जो है वो Parliamentary Constitution है यानि Parliament के ओपर हमारा सिस्टम जो है वो बेस करता है ठीक हो गया आगे बढ़ते हैं